हाई गाईज वाकम बैक टो मैं चैनल कैसे हो आप सब आई ओप आप सब ठीक होंगे मैं भी विल्कुल ठीक हों सो गाईज अभी आप सोच रहे हों कि मैं इस ब्लैक अबया के साथ क्या कर रही हूं तो वी कि जी हां आज की वीडियो एक रिक्विश्ट्ट वीडियो है और मेरी एक सब्सक्राइबर ने कहा था कि दीदी अभाया के साथ आप किस तरह से कवर करना है बताएगा तो आई थोट कि आपके साथ शेयर करूं अगर आपको मेरी एक अच्छी लगे तो प्लीस आप इस वीडियो को लाइक चाहा को सब्सक्राइब कीजिएगा रट टले कर सब्सक्राइब बटन पर किलिकर कर बाजू में बला आइका उससे भी जरूईट कीजिएगा पसना जाए तो शेयर कर सकते हो आपके दोस्तों के साथ नौ भी तॉट अनी फॉदर अडू पहन लिया है यहां पर मैंने एक टाइट बन मना लिया है आप चाहे तो ख्लेचर की हल से भी आपके हैर्स को टाइब कर सकते हो ताके आपके हैर्स जो है डिस्टर्ब ना करें त तो यहां पर मैंने लिया है यह वाला डुपट्टा आपको अराम से डुपट्टे स्टोल्स मिल जाते हैं अब आया अलग से भी आप पर्चेस कर सकते हो तो यहां पर मैं विटॉट हिजाब कैप आपके साथ शेयर कर रही हूं बहुत ही सिंपल में मैं आपको बताऊंगी तो यहां पर मैंने फोडर कर लिया है करी एका है कर लिए है शेयर कर लोंगी ताकर यह अच्छह से टाइप हो जाए and I don't know guys मैं पस काफी सारे ball pins थे उसका पूरा pack था अभी ज़स्ट मैं धून रहे तो मुझे बिल्कुल भी नहीं मेरा है तो so sorry मैं आपर safety pin की हट से ही आपको बताऊंगी किस तरह से हम बहुत ही अच्छे से हिजाब बना सकते हैं so you can see and यहां पर मैं इस तरह से एक-एक layers बनाऊंगी so थोड़े थोड़े यहां से आप back side से टुपर टे को ले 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 और इस तरह से fold करते हुए आपको ले आना है ताकि you can see कि यहां पर अच्छे से layers आ रहे हैं तो मैं यहां पर two layers ही लूँगी and यहां पर कुछ इस तरह से आपको hold करना है and यह हो गया first and second layer second layer से हम इसे इस तरह से यहां पर आपका जो चिन है चिन के set से इस तरह से fold कीजिए you can see कि यहां पर यह three layers आ गए है ठीक है then आप यह three layers को इस तरह से पकड़ कर आप बॉबी पिन की help से secure कर लें यहां पर में बॉबी पिन में पस अभी नहीं है तो मैं इसे safety pin की help से secure कर दूँगी यहां तक हमारा जो डुपट्टा है काफी अच्छे से आ गया है आप simple इसे ऐसे भी रख सकते हैं बहुत ही प्यारा look आता है you can see and इस तरह से जुड़ा बनने से या फिर hair clutcher लगाने से जो side है आपका बहुत ही प्यारा लगता है as you can see and हमारे layers भी बहुत ही अच्छे से आए है and I hope कि आपको समझ आ गया होगा कि किस तरह से आपको डुपट्टा carry करना है then आपको निखाब लगाना है तो किस तरह से लगाना है यहाँ पर अभी हमारे डुपट्टा कुछ इस तरह से हैं किस तरह से आप cover कर सकते हैं आपका face तो यहां पर आपने इस तरह से theoड़ा सट उपटे को फोल्ड करना है और यहां पर बहुत ही आसानी से बहुत ही ईजिस तरह से आप लगा सकते हो नोस के पास आप इस तरह से कर सकते हो और थोड़ा से नीचे की सेट जागर आप सेफटी पिन की हलसे से टाइ कर लें अच्छे से पिन लगा लें हिजाब वित निखाब आप किस तरह से कैरी कर सकते हो बहुत ही प्यारा लगता है एंड मुसलिम्स के लिए तो यह बहुत ही अच्छा एंड बहुत ही प्यारा लुक है अगर आपको कोई पार्टी फंक्शन में भी जाना हो तो आप कुछ इस तरह से निखाब लगा सकते हो और यहां पर आप देखी सकते हो यह पूरा एरिया आपका कवर हो जाएगा आपको कि मेरी आवास आपको आ रही होगी तो मैं आपको अभी बैक सैंड टर्न करकर भी बताऊंगी और पूरा होल लुक मैं आपको बताऊंगी कि पूरा पहने पर अबाया के साथ यह लुक कैसा आया है तो जासे के साथ भी आप देख सकते हो किस तरह से यह कवर हो गया है और बहुत ही प्यारा सा लुक आपको मिलता है that's it for this video I hope कि मैंने अच्छे से explain किया है और आपको यह वाला हिजाब लुक पसंद आया होगा तो अगर आप ट्राय करते हो तो प्लीज मचे कामेंट करकर जरूर बताएगा आप चाहिए तो picture share कर सकते हो instagram पर link आपको मिल जाएगा निचे description box में and मैं आपको पूरा whole look भी यहाँ पर video clip लगा दूगी कि पूरा look आपको कैसा मिलता है अबाया के साथ so hope आपको अच्छा लगा होगा video पसना तो please video को like, channel, subscribe and share जाएगा मिलती हम आप से next another video के साथ till then take care, thanks for watching, bye guys